नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आपका इस वीडियो में जहां हम बात करने वाले हैं मारुति सुजुकी की हैचबैक कार Wagon R के बारे में। तो ये Wagon R का VXI वेरिएंट है जो कि काफ़ी वैल्यू फॉर मनी वेरिएंट माना जाता है। प्राइस की अगर बात की जाए तो पेट्रोल वेरिएंट में आपको पाँच लाख निन्यानबे हज़ार एक्स शोरूम में मिल जाएगी। वहीं अगर आप सीएनजी आप इसका लेना चाहते हैं तो केवल आपको नब्बे हज़ार रुपये ज़्यादा देना पड़ेगा, यानी कि छः लाख नवासी हज़ार एक्स शोरूम प्राइस में Cng WagonR आप ले सकते हैं VXI वेरिएंट के अंदर, जो कि काफ़ी बेहतरीन है अपने सेगमेंट में। इसके बाद इंजन की बात करेंगे तो इसमें आपको 998 सीसी का वन लीटर वाला के सीरीज इंजन यूज़ किया गया है। मारुति कंपनी की माने तो ये इंजन आपको 24 से 25 पेट्रोल में और 34 के लगभग माइलेज आपको सीएनजी में निकाल के दे देगा। अगर इतना माइलेज ये निकाल के दे रहा है इंजन तो काफ़ी काबिले तारीफ इंजन है। तो माइलेज के मामले में आपको कोई भी कमी यहाँ होने वाली नहीं है। कार की चाबी के बारे में बात कर ली जाए तो वही पुराना डिजाइन आपको देखने को मिलेगा, जिसमें आपको लॉक अनलॉक का बटन देखने को मिलेगा। तो भाई सेंटर लॉकिंग मिलने वाला है आपको VXI वेरिएंट में। अब आगे बढ़ते हैं और फ्रंट प्रोफाइल के बारे में भी बात कर ली जाए तो कुछ ऐसा दिखता है आपको 1620 mm की चौड़ाई दी गई है Wagon R को। फ्रंट प्रोफाइल में आपको सुजुकी का लोगो सामने देखने को मिल रहा होगा बड़ा सा, और रेडिएटर ग्रिल में आपको क्रोम की फिनिश देखने को मिल जाएगी, काफ़ी बढ़िया लग रही है। इसके बाद बात करते हैं इसके हेडलैम्प के बारे में, तो यहाँ पर आपको हैलोजन हेडलैम्प देखने को मिल जाएंगे। साइड से डिजाइन काफ़ी बढ़िया लग रहा है इसका। हैलोजन हेडलैम्प जो दिया गया है उसी में नीचे आपको इंडिकेटर भी देखने को मिल जाएगा। नीचे बढ़ते हैं और नीचे आपको मिलेगा फॉग लैम्प का स्पेस। इस वेरिएंट में आपको फॉग लैम्प नहीं मिलेगी, आफ्टर मार्केट अगर आप चाहें तो फॉग लैम्प का आ, को लगवा सकते हैं। इसके बाद वाइपर आपको यहाँ पे नॉर्मल ही मिलेंगे। और अब चलते हैं इस कार के साइड प्रोफाइल में। तो इस कार को 3655 mm की लंबाई दी गई है, काफ़ी बढ़िया लंबाई है हैचबैक कार के हिसाब से। साइड इंडिकेटर आपको फेंडर पे मिलने वाला है येलो कलर में, काफ़ी बढ़िया लग रहा है। इसके बाद आपको 14 इंच का स्टील रिम इसमें मिलेगा, जिसमें 165 70 आर 14 का टायर यूज़ किया गया है, काफ़ी बढ़िया है। इस VXI वेरिएंट में आपको व्हील कैप भी मिल जाएगा, जो कुछ इस डिज़ाइन में आपको मिलने वाला है सिल्वर कलर में। ORVM आपको बॉडी कलर में दिए गए हैं, जो काफ़ी बड़े साइज के हैं और डिज़ाइन भी काफ़ी बढ़िया लग रहा है, तो कोई भी शिकायत आपको यहाँ नहीं होने वाली है। ए पिलर और बी पिलर ब्लैकआउट वगैरह नहीं है इस वेरिएंट में। ग्लास एरिया काफ़ी बड़ा है इस कार में। डोर हैंडल जो आपको प्रोवाइड कराए गए हैं वो आपको बॉडी कलर में ज़रूर देखने को मिल जाएंगे। रूफ की तरफ चलते हैं और यहाँ पर आपको नॉर्मल एंटीना देखने को मिल जाएगा, बाकी रूफ में कुछ नहीं मिलने वाला है आपको। साइड प्रोफाइल में क्रोम का यूज़ नहीं किया गया है, जो यूज हुआ है वो भैया ब्लैकआउट किया गया है सी पिलर में। काफ़ी बढ़िया लग रहा है, थोड़ा सा प्रीमियम फील कराने की कोशिश की गई है कंपनी के द्वारा।
रियर प्रोफाइल की बात की जाए तो काफ़ी बढ़िया डिजाइन लगता है Wagon R का रियर से। सबसे ऊपर आपको हाई माउंट स्टॉप लैंप मिलने वाली है जो काफ़ी ऊंचाई पर लगी हुई है। सीएनजी का लोगो मिलेगा। डिफॉगर इस वेरिएंट में आपको देखने को नहीं मिलेगा। सुजुकी का लोगो मिल जाएगा, उसके नीचे आपको Wagon R लिखा मिलेगा, वो भी क्रोम में काफ़ी बढ़िया लग रहा है। रिवर्स पार्किंग सेंसर आपको दो प्रोवाइड कराए गए हैं इस वेरिएंट में। रियर में आपको वाइपर और रियर कैमरा मिसिंग जरूर मिलेगा। इसके अलावा टेल लैम्प की बात कर लिया जाए तो भैया काफ़ी लंबी टेल लैम्प इसमें यूज़ की गई है। नॉर्मल बल्ब ही यूज़ किए गए हैं, कोई एलईडी वगैरह का यूज़ नहीं है, लेकिन काफ़ी बढ़िया दिखती है रियर प्रोफाइल में। तो रियर प्रोफाइल काफ़ी बढ़िया है। आपको कैसा लगता है इसका रियर प्रोफाइल कमेंट आप कर सकते हैं। अब चलते हैं कार के इंटीरियर में और देखते हैं क्या क्या फीचर्स आपको मिलते हैं कार के अंदर। तो सबसे पहले आपको यहाँ पर चाबी लगाने का आपको ऑप्शन मिल जाएगा, आप चाबी से भी खोल सकते हैं। जो डोर हैंडल है वो काफ़ी आपको पुराने स्टाइल में दिए गए हैं, कोई भी यहाँ पर आपको नया डिज़ाइन देखने को नहीं मिलेगा। जैसे इसका फ्रंट डोर आप ओपन करेंगे तो आपको ब्लैक कलर में प्लास्टिक देखने को मिल जाएगी। फिट एंड फिनिश काफ़ी बढ़िया है। यहाँ पर आपको ज़रूर सिल्वर टच देखने को मिल जाएगा। ORVM के कंट्रोल आपको मिल जाएंगे, केवल एडजस्ट कर सकते हैं, फोल्ड नहीं कर पाएंगे आप। बाकी चारों पावर विंडो आपको इस वेरिएंट में मिलने वाली हैं, जिसके कंट्रोल आपको डोर पे मिल जाएंगे। बटन क्वालिटी से कोई समझौता नहीं किया गया है, क्वालिटी काफ़ी बढ़िया है। सॉफ्ट टच वगैरह कहीं भी आपको देखने को नहीं मिलेगा। डोर के अंदर हर जगह आपको हार्ड प्लास्टिक ही देखने को मिलेगी। इसके बाद स्टोरेज की बात करें तो पानी की बोतल आपकी डोर में ज़रूर आ जाएगी, थोड़ा बहुत सामान भी आपका आने वाला है। फ्रंट में आपको स्पीकर भी दिया गया है। अब बात कर लेते हैं इसके सीट की, तो सीट कुछ ऐसी दी गई है इस कार में। आपको फैब्रिक सीट देखने को मिलेगी, वो भी डुअल टोन में। यहाँ पर कोई भी एडजस्टमेंट का आपको ऑप्शन इस वेरिएंट में नहीं दिया गया है। कुशनिंग ठीक ठाक है, बहुत बढ़िया नहीं कह सकते हैं। थाई सपोर्ट भी ठीक ही है, बहुत अच्छा आपको नहीं मिलेगा। जो हेडरेस्ट हैं वो आपको फिक्स देखने को मिलेंगे, एडजस्टेबल अगर होते तो काफ़ी बढ़िया होता। इसके बाद डैशबोर्ड देख लेते हैं कि इस कार का डैशबोर्ड कैसा दिखता है। तो डुअल टोन में आपको मिलने वाला है Wagon R का डैशबोर्ड, काफ़ी बढ़िया लग रहा है। फिट एंड फिनिश भी मारुति के द्वारा काफ़ी बढ़िया आपको दी जाती है। प्लास्टिक क्वालिटी जो यूज़ की गई है, हार्ड प्लास्टिक का यूज़ किया गया है। पूरा का पूरा डैशबोर्ड हार्ड प्लास्टिक में बनाया गया है, कहीं भी आपको सॉफ्ट टच वगैरह देखने को नहीं मिलेगा। अब लेकिन डिज़ाइन काफ़ी बढ़िया है, डिज़ाइन की काफ़ी तारीफ़ करना बनता है क्योंकि बढ़िया डिज़ाइन आपको यहाँ मिलने वाला है। राउंड शेप में आपको स्टीयरिंग मिल जाएगी, जिसमें आपको लेफ्ट और राइट साइड में कोई भी कंट्रोल नहीं मिलेगा। सुजुकी का लोगो और एयर बैग जरूर देखने को मिल जाएगा। मारुति कंपनी Wagon R के अंदर में दो एयर बैग ऑफर करती है। स्टीयरिंग में आपको जरूर सिल्वर फिनिश देखने को मिलेगा। इसके बाद राइट साइड स्टॉक में आपको जो है वो हेडलैम्प से जुड़े कंट्रोल दिए गए हैं। काफ़ी बढ़िया और स्मूथ चलते हैं सारे कंट्रोल यहाँ पर रीच में भी हैं। और जो लेफ्ट साइड में स्टॉक दिया गया है उसमें आपको वाइपर से जुड़े कंट्रोल देखने को मिल जाएंगे। काफ़ी रीच में है, कोई दिक्कत आपको यहाँ होने वाली नहीं है। स्टीयरिंग की एडजस्ट की बात कर ली जाए तो केवल टिल्ट का ऑप्शन आपको प्रोवाइड कराया गया है, टेलीस्कोपिक वगैरह नहीं दिया गया है क्योंकि अपनी रेंज के हिसाब से काफ़ी बढ़िया है और टिल्ट ही ऑप्शन आपको यहाँ पे मिलेगा। अब चलते हैं इंस्ट्रूमेंट क्लस्टर की बात कर लें तो आपको एनालॉग मिलेगा सिंगल और कोई भी टेकोमीटर वगैरह नहीं मिलेगा, नॉर्मल डिस्प्ले आपको मिलेगा। डिस्प्ले में आपको कार से जुड़ी जानकारी मिल जाएगी। ये आपको स्टिक मिल जाएगी जिससे आप ट्रिप वगैरह, ट्रिप ए ट्रिप बी आप जो है सेट कर सकते हैं अपना। इसके बाद आप चलते हैं ड्राइवर साइड तो आपको जो एसी वेंट मिलेगा वो काफ़ी बढ़िया है, राउंड शेप में आप घुमा भी सकते हैं, उसको बंद भी कर सकते हैं जैसा आप चाहें। नीचे की तरफ आप बढ़ेंगे तो सीएनजी और पेट्रोल में अगर आप चेंज कन्वर्ट करना चाहते हैं तो उसका भी आपको ऑप्शन मिलने वाला है। लाइट लेवलिंग से जुड़े आपको कंट्रोल भी यहाँ मिल जाएंगे जिससे आप अपनी लाइट हेडलैम्प जो है उसको कंट्रोल कर सकते हैं। यहाँ पर आपको चाबी स्विच का ऑप्शन देखने को मिल जाएगा। आप चलते हैं इस कार के डैशबोर्ड में और देखते हैं म्यूजिक सिस्टम वगैरह क्या दिया गया है। तो आपको यहाँ नॉर्मल डिस्प्ले देखने को मिल जाएगा इस VXI वेरिएंट में। साइड में आपको लेफ्ट साइड में यूएसबी का सॉकेट और ऑक्स केबल का सॉकेट आपको यहाँ पर प्रोवाइड कराया गया है। और राइट साइड में आप जो है अप डाउन करने के लिए म्यूजिक वगैरह उसका बटन दिया गया है। यहाँ पर आप ट्यून करने के लिए और ये वॉल्यूम के लिए बटन दिया गया है। काफ़ी बढ़िया बटन क्वालिटी है, कोई भी शिकायत नहीं है। यहाँ पर आपको कॉल मेन्यू, डिस्प्ले और मोड और कॉल उठाने के लिए आपको जो है सारे बटन आपको प्रोवाइड कराए गए हैं। तो बटन काफ़ी रीच में है। हजार्ड का बटन आपको बीच में दिया गया है। नीचे जाएंगे तो आपको मैनुअल एसी इस वेरिएंट में प्रोवाइड कराया गया है। काफ़ी बढ़िया एसी मारुति का होता है, कोई भी कमी नहीं है। और नीचे बढ़ेंगे तो आपको 12 वोल्ट का चार्जिंग सॉकेट यहाँ दिया गया है। उसके नीचे आपको स्पेस भी प्रोवाइड कराया गया है जहाँ आप अपना फ़ोन वगैरह रख सकते हैं। गियर लीवर आपको यहाँ मिल जाएगा मैनुअल मैनुअल ट्रांसमिशन में। उसके नीचे आपको थोड़ा सा स्पेस ज़रूर प्रोवाइड कराया गया है मिड कंसोल में, जहां आप अपनी पानी की बोतल भी रख सकते हैं और या फिर कुछ आप जो भी सामान आपको रखना है। डुअल टोन में डैशबोर्ड काफ़ी बढ़िया लग रहा है, डिजाइन काफ़ी अच्छा है। ग्लो बॉक्स दिखाते हैं तो कुछ ऐसा ग्लो बॉक्स है ना तो वहाँ पे कोई लाइट है ना आपको कूल्ड वगैरह मिलेगा। ग्लो बॉक्स के अंदर सारे आपको वायर और सब कुछ दिखाई दे रहा है। काफ़ी बेकार क्वालिटी यहाँ पर मारुति के द्वारा दी गई है, कोई भी आपको फिनिश यहाँ देखने को नहीं मिलेगी। अंदर के सारे पार्ट्स आपको देखने को मिल रहे हैं, इसको मारुति को ज़रूर ठीक करना चाहिए। इसके बाद रियर व्यू मिरर देखा जाए तो मैनुअल आपको मिलेगा और केबिन लाइट आपको येलो कलर में मिल जाएगी। और लाइट भी ठीक है, कोई शिकायत यहाँ पे नहीं होने वाली। सनवाइजर आपको नॉर्मल मिलने वाला है। को पैसेंजर साइड जो सनवाइजर है उसमें आपको मिरर जरूर मिलेगा, ये काफ़ी बढ़िया बात है। लेकिन जो सनवाइजर दिए जाते हैं इन कारों में वो किसी काम के नहीं होते हैं। अगर साइड से आपको धूप वगैरह आ रही है तो रोक नहीं पाएंगे, बहुत छोटे साइज़ के होते हैं। थोड़ा सा साइज़ इनका ज़रूर बढ़ाना चाहिए। ग्रैब हैंडल काफ़ी बढ़िया है, प्रीमियम क्वालिटी नहीं लेकिन ठीक ठाक क्वालिटी है उसकी। और डैशबोर्ड से जुड़ी कोई शिकायत नहीं है, फिट एंड फिनिश काफ़ी बढ़िया है। अब चलते हैं रियर सीट की ओर और देखते हैं कि रियर में क्या-क्या Wagon R के VXI वेरिएंट में आपको मिलने वाला है। तो रियर डोर में आपको ब्लैक कलर की प्लास्टिक पूरे डोर पे देखने को मिलेगी, सिंगल ब्लैक में, कोई भी डुअल टोन वगैरह नहीं है। यहाँ पर आपको पावर विंडो का कंट्रोल भी मिल जाएगा जो काफ़ी बढ़िया है। सॉफ्ट टच वगैरह नहीं मिलेगा, हार्ड प्लास्टिक का ही यूज किया गया है जैसे आपको फ्रंट डोर में देखने को मिलेगा। यहाँ पर आपको क्रोम फिनिश जरूर देखने को मिल जाएगी, सिल्वर फिनिश सॉरी। और यहाँ एक लीटर की बोतल आपकी आ जाएगी और ये थोड़ा सा स्पेस दिया गया है। स्पीकर आपको नहीं मिलेगा रियर डोर में, केवल फ्रंट में ही आपको दो स्पीकर इस वेरिएंट में मिलते हैं। सीट की बात कर ली जाए तो फैब्रिक सीट आपको मिलेगी, हेडरेस्ट फिक्स वाले दिए गए हैं, कुशनिंग ठीक ठाक है, बहुत बढ़िया नहीं कह सकते हैं। सिक्सटी फोर्टी आप स्प्लिट कर सकते हैं सीट को, ये काफ़ी बढ़िया यहाँ पे फीचर आपको उपलब्ध कराया गया है भाई। और थाई सपोर्ट बिल्कुल नहीं है इस रियर सीट में, थाई सपोर्ट थोड़ा सा बढ़ाना चाहिए था। और रियर पैसेंजर के लिए कोई भी चार्जिंग सिस्टम भी नहीं दिया गया है। ग्लास एरिया काफ़ी बड़े-बड़े दिए गए हैं तो काफ़ी एरी फील होने वाला है जब आप इसमें बैठ के सफ़र करेंगे तो काफ़ी मज़ा आपको आएगा। पीछे ज़रूर आप थोड़ा बहुत अपना सामान रख सकते हैं, लेकिन रियर के लिए ज़्यादा आपको कुछ मिलने वाला नहीं है। अब चलते हैं बूट स्पेस देख लेते हैं को इस कार में Wagon R के VXI में आपको कितना बूट स्पेस दिया जाता है। तो बूट खोलते हैं इसका, तो इसमें आपको बूट स्पेस नहीं मिलेगा क्योंकि ये CNG car है, केवल आपको पार्सल ट्रे मिलने वाली है जिसमें आप अपना सामान वगैरह रख सकते हैं। नॉर्मल पेट्रोल लिखते तो आपको 341 लीटर का यहाँ बूट स्पेस मिलता। CNG जो दी गई है उसमें पीछे आपको टायर, स्पेयर टायर जो है वो लगाया गया है, जिससे सेफ्टी काफ़ी बढ़ जाती है। सिलेंडर की अगर पीछे से कुछ हिट करता है तो सीधा उसका इम्पैक्ट जो है वो सिलेंडर पे ना जाके टायर पे आएगा। तो यहाँ पर काफ़ी सेफ बनाया गया है मारुति के द्वारा। स्पेयर टायर जरूर आपको one sixty five seventy R fourteen का यूज किया गया है, जिसमें कोई भी कॉस्ट कटिंग वगैरह देखने को नहीं मिली है मारुति के द्वारा। तो भाई काफ़ी बढ़िया लगा पीछे जो कंपनी के द्वारा यहाँ पे सेफ्टी प्रोवाइड कराई गई है CNG सिलेंडर के लिए। तो ये थी भाई मारुति की WagonR VXI model, आपको कैसी लगी कमेंट कर सकते हैं। इस वीडियो में इतना ही। अगर आपको ये वीडियो पसंद आए तो एक लाइक कर सकते हैं, कमेंट कर सकते हैं और इस वीडियो को शेयर कर सकते हैं। इस चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए ताकि आप ऐसे वीडियो सबसे पहले देख पाएँ। मिलते हैं किसी नए वीडियो में, तब तक के लिए धन्यवाद, जय हिंद।